नमस्कार, INBCN NEWS एवं गोपाल परिवार फाउंडेशन प्रेजेंट सारथी कार्यक्रम में आपका स्वागत है। दर्शकों, मैं हूं मनीष टेमरे और हमारे साथ मौजूद है गोपाल परिवार फाउंडेशन के संस्थापक प्रह्लाद अग्रवाल। प्रहलाद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कड़ी में। दर्शकों, जिस प्रकार से आप जानते हैं, हम इस कार्यक्रम के माध्यम से सारथी भाइयों के कई सवालों के जवाब इस कार्यक्रम के माध्यम से, इस विशेष कड़ी के माध्यम से देते हैं। तो सबसे पहला सवाल आता है प्रहलाद जी, जिस प्रकार से मध्य प्रदेश में चेक पोस्ट बंद किए गए हैं, इस विषय में आप किसे धन्यवाद देना चाहेंगे और महाराष्ट्र में भी इस प्रकार की पहल हो, इसके लिए आप क्या बताना चाहेंगे?
सर, मैं इसमें धन्यवाद देना चाहूँगा। मेरा ये मानना है कि ये गडकरी साहब की मेहनत के बगैर नहीं हो सकता। उन्होंने सब जगह सबको तैयार किया होगा कि भाई चेक पोस्ट बनाने से जो गलत लोग हैं, वो जो टाइम वेस्ट सारथी भाइयों का करते हैं, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, दस घंटे गाड़ी होल्ड करके, जिससे कि व्यापारी का माल लेट पहुंचता है या माल अगर कच्चा माल है तो वो समय पे नहीं पहुंचने से ख़राब होता है। तो उसको देखते हुए मेरे हिसाब से सरकार ने ये एक एमपी से पगला उठाया है। और मेरा ऐसा मानना है कि जब हिंदुस्तान के कुछ ही स्टेटों में चेक पोस्ट हैं, सरकार उन पे भी ध्यान देगी और चेक पोस्ट नाम की चीज़ बंद करेगी, जिससे कि जो सही और गलत गाड़ियां दोनों को ही ये चेक पोस्ट वाले रोक के पैसा वसूलते थे, कम से कम सही जो गाड़ियां हैं उनको काफ़ी रिलीफ मिलेगा और उस पे जो सारथी भाई हैं उनको उनके मालिक अच्छी नज़र से देखेंगे। आज सारथी को कोई अच्छी नज़र से नहीं देखता है, इसलिए वैसे तो ये सारथी का भी प्रयत्न है, क्योंकि जब एक गलत डिसीजन सरकार ने लिया था और सारथी भाइयों ने कहा था कि हम ट्रक ही नहीं चलाएंगे, भूखे मर जाएंगे पर ट्रक नहीं चलाएंगे, तो वो सरकार ने विड्रॉ किया था। ये उसी तरह उस मैं मानता हूँ उसका एक प्रयास इस वक्त असर में आया है। और इसी तरह सरकार को चाहिए कि जो दो तीन स्टेट, चार स्टेट और रह गए हैं, वहाँ भी चेक पोस्ट बंद कर देने चाहिए। और चेक पोस्ट बंद करने के बाद भी ऑनलाइन ही सिर्फ चलान हो, कोई ए, किसी जगह ये नहीं बोले कि गाड़ी खड़ी कर दो, पैसा दो तो ही गाड़ी हिलेगी। ये सब चीज़ें बंद करानी चाहिए, जिससे कि मोटर मालिक को, सारथी भाई को न्याय के लिए रास्ता मिले और रास्ता करे। क्योंकि मैं खुद एक ट्रांसपोर्टर हूँ, मैंने ये प्रयत्न किया था कि मेरी गाड़ियाँ उड़ीसा में ऑनलाइन चालान हुआ था और मैं उसको हाई कोर्ट में गया तो उसमें वहाँ मेरे को जस्टिस मिला और जो बाकी था उसमें कमिश्नर साहब को जज साहब ने दिया कि भाई इनकी रिक्वेस्ट अच्छे से सुनी जाए और फिर उस पर डिसीजन लिया जाए। तो मेरा मानना है कि अगर सारथी भाई चाहेंगे और हमारे गडकरी साहब जो कि अभी प्रिय नेता हैं सारथी भाइयों के, उनके दोनों के सहयोग से ये अच्छा काम होंगे।
जिस प्रकार से प्रहलाद जी हम जानते हैं सरकार द्वारा जो है पासिंग की लेट पेनल्टी यहाँ रद्द कर दी गई है, इसके विषय में क्या बताना चाहेंगे और किस प्रकार से है इस बात पर आप प्रतिक्रिया देना चाहेंगे?
इसमें मेरा ऐसा मानना है कि ये क्यों बना वही समझ में नहीं आया। आज हमारे हिंदुस्तान को आज़ाद हुए करीब पिचहत्तर साल से ऊपर हो गए और पिचहत्तर साल तक ये इशू नहीं आया। अब सरकार ने ये इशू क्यों बनाया था, क्यों वो ये जो ये इंडस्ट्री बैड बैड शेप में जा रही है उसके ऊपर और बोझ क्यों डाल रहे हैं, वो कुछ समझ में नहीं आया। विड्रॉ किया, इसलिए सरकार को मैं और मेरे सारथी भाई और मोटर मालिक धन्यवाद देते हैं।
ऐसे ही काफी अच्छे कार्य जो है सरकार द्वारा किए गए हैं, इसके विषय में आप क्या कहना चाहेंगे? साथ ही साथ सारथी भाइयों से आप क्या कहना चाहेंगे?
इसमें मेरी सरकार से एक अपील है कि जैसे इन्होंने चेक पोस्ट बंद किए, वहाँ जो सरकार का एक प्लान है रेस्ट रूम का, तो किसी अच्छी एनजीओ को, अच्छी संस्थाओं को वो जगह खाली लीज पे या किसी तरह एक बार यूज करने के दिए जाए। वहाँ अगर रेस्ट रूम बनाए जाते हैं जहाँ की साथी को समय अपनी गाड़ी सेफ खड़ी करने को, गाड़ी आराम करने को और सब जिस तरह की अगर उनको मिलता है, तो मेरे ख्याल से ये इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बढ़िया कदम और अच्छा कदम होगा। उसी तरह मेरे साथी भाइयों को भी से भी रिक्वेस्ट है कि वो सरकार को या जिस स्टेट में जैसे एमपी ने चेक पोस्ट बंद किए हैं तो एमपी के चीफ मिनिस्टर साहब को या एमपी के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर साहब को अपील करे कि भैया ये चेक पोस्ट बंद हुए हैं तो इसको रेस्ट रूम की शेप दे दीजिए या सारथी भाइयों के स्टॉपेज का शेप दे दीजिए, जिससे कि सारथी भाइयों को अभी तक जो हरस होता था उसका उल्टा बेनिफिट मिलना लग जाए।
देखा गया है कि जो है पुणे की पोर्शे कार दुर्घटना के बाद, हिट एंड रन के इस मामले के बाद कई दुर्घटनाएं बढ़ गई, हिट एंड रन के मामले बढ़ गए हैं। इस विषय में आप सारथी भाइयों को क्या अपील करना चाहेंगे?
सर, इसमें सारथी भाई नहीं, इसमें जो जनरल जानने में आया है, कुछ बड़े घर के लोग, कुछ बच्चे जिनको माँ बाप ने छूट दे रखी है, ऐसे लोगों ने ज़्यादा या आ, आ, किसी केस में हो सकता है कि नींद के झोंके के आने की वजह से उसमें भी फिर वही आता है कि अगर साथी भाई को रेस्ट रूम और ये वो होता है तो ये चीजें रोकी जा सकती हैं।
इस कड़ी में आप क्या अपील करना चाहेंगे सारथी भाइयों के कल्याणार्थ, साथ ही साथ उन्हें क्या बताना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे?
सारथी भाई को जिस तरह मेरी जानकारी में जो मेरी संस्था है वो उनके लिए काफ़ी अच्छा काम कर रही है। उन्होंने डिसाइड किया है कि किसी भी सारथी भाई को तीस हज़ार से कम सैलरी नहीं मिलनी चाहिए और इसमें सारथी भाई आना चाहिए। और जो स्कूल बनाए हैं सरकार ने उनमें भी अच्छे ड्राइवर ट्रेंड करके अच्छी संस्थाओं को डायरेक्ट वहाँ से एम्प्लॉयमेंट दिलवाया जाए तो वो भी एक अच्छा काम हो सकता है।
तो प्रहलाद जी, कई बार देखा गया है कि चलती गाड़ी में से सामान चुराया जाता है और जिसका ब्लेम है वो सारथी भाइयों पर आता है, उनके मालिक उन पर ब्लेम करते हैं। इसके विषय में क्या बताना चाहेंगे? क्या इस पार्श्वभूमि पर आप प्रतिक्रिया देना चाहेंगे?
इसमें कुछ वीडियो मेरे सामने आए हैं, वो वीडियो मैंने देखे हैं। उसमें बाइक पे दो आदमी जाते हैं, गाड़ी के लेवल पे वो करते हैं। एक किसी पीछे उसकी जो गाड़ी चल रही थी उसने इसका वीडियो बनाया कि जो पीछे बैठा होता है वो गाड़ी पे चढ़ जाता है और वो सामान को लूज करके वो नीचे गिरा देता है या साथ लेके फिर धीरे से अपने जहाँ गाड़ी धीरे होती है वहाँ अपने मोटर बाइक पे रुक जाता है। इस तरह का मेरी संस्था के साथ भी बैटरी चोरी के केस हुए हैं। पर मेरा इसमें मानना है कि बगैर पुलिस की, बगैर पुलिस के सहयोग के, क्योंकि ये माल स्पेशल होता है, जो भी होगा वो उन गाड़ियों के लिए फिक्स होता है, जनरल मार्केट में ये माल मिलता नहीं है, तो ये ये पकड़ना पुलिस के लिए बहुत इजी है। अगर पुलिस अगर इस पे ध्यान देगी तो सारथी भाइयों को बहुत बड़ी हेल्प मिलेगी। उनके मालिक या उनका उनके पगार में से अगर कोई पैसा कटता है तो वो बंद हो जाएगा।
सरकार द्वारा नए-नए कानून लाए जा रहे हैं, इन नए-नए कानूनों के बीच सारथियों के कल्याणार्थ जो है ये भी कानून लाए जा रहे हैं, तो क्या आप बोलना चाहेंगे, सारथियों के कल्याणार्थ है या क्या कहना चाहेंगे?
इसमें मेरा मानना है, मेरा कहना है कि जो कानून बनता है उसमें जो सारथी ग्रुप हैं, जिन्होंने 20-20, 25-25 साल ड्राइविंग कर ली, उनकी एक संस्था बनाई जाए या उनको इसमें लिया जाए, या कोई उस तरह का आदमी किसी मिनिस्ट्री में आ गया है या कोई नेता चुना गया है तो उसको बैठ के पूछा जाए और उसके सलाह से, और जब कानून बने तो सारथी भाइयों का ओपिनियन लिया जाए कि भाई ये कानून हम बनाने जा रहे हैं, इसमें आप लोगों का अच्छा, इसमें अच्छा क्या दिखा आपको और इसमें बुरा क्या दिखा। उसके बाद अगर वो कानून बनेगा तो कानून लागू करने में और सारथी उसको सारथी को उसमें अपनाने में बहुत सहूलियत होगी।
तो दर्शकों, जिस प्रकार से हमने चर्चा की, सारथी भाइयों के कल्याणार्थ नए-नए कानून लाए जा रहे हैं, जिसके विषय में जो है सरकार को धन्यवाद प्रहलाद जी ने दिया है। और जिस प्रकार से INBCN NEWS एवं गोपाल परिवार फाउंडेशन द्वारा सारथी भाइयों के कल्याणार्थ कार्य किए जा रहे हैं, जो काफी सराहनीय है। और ऐसे ही प्रश्नों के साथ जुड़े रहिए INBCN NEWS के साथ। मिलते हैं अगली कड़ी में सारथी की अगली कड़ी में। अगली कड़ी के लिए हम इसी वक्त आपको आमंत्रित करते हैं। हमारे साथ थे प्रह्लाद अग्रवाल और मैं था मनीष टेमरे।